नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि Bollywood actor Aamir Khan की एक फोटो इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रही है। इसमें वो माथे पर तिलक लगाए हुए दिख रहे हैं और इसी के साथ ही भगवान की मूर्ति के सामने कलश स्थापित करते हुए दिखाई दे रहे हैं। साथ ही उनकी आरती करते हुए फोटो भी वायरल हो रही है। इसके बाद से लगातार वो जहां ट्रोलर्स के निशाने पर आए हैं, तो इसी के साथ ही उन्हीं के जो वर्ग के लोग हैं उनको ट्रोल करना शुरू कर दिया। आपको बता दें कि जहां कुछ लोग ये कह रहे हैं कि Laal Singh Chaddha और अब एड जो है तमाम ब्रांड्स के वो मिलना बंद हो गए हैं, तो इसके बाद Aamir Khan ये कार्ड खेलते हुए नजर आ रहे हैं। तो वहीं उन्हीं के जो वर्ग के लोग हैं उन्होंने तो सीधे तौर पर Aamir Khan को काफिर ठहरा दिया है। बता दें जहां Aamir Khan इन तस्वीरों पर नजर आ रहे हैं, तो साथ ही उनकी एक्स वाइफ Kiran Rao भी इन तस्वीर पे साफ तौर से दिखाई दे रही हैं। दरअसल Bollywood actor Aamir Khan ने हाल ही में हिंदू रीति रिवाजों के अनुसार कलश पूजा की है। Aamir Khan प्रोडक्शन हाउस के नए ऑफिस में हुई इस पूजा के दौरान उनकी एक्स वाइफ Kiran Rao भी मौजूद रहीं। आपको बता दें कि Aamir Khan और किरण ने पूजा के साथ एक साथ आरती भी की है। Laal Singh Chaddha के निर्देशक अद्वैत चंदन ने गुरुवार को अपने Instagram पर Aamir Khan की पूजा और आरती करते हुए कुछ तस्वीरें शेयर की हैं। इन तस्वीरों में पूजा में हिस्सा लेने वाले अन्य स्टाफ मेंबर्स भी दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि ऑफिस में पूजा के मौके पर आमिर एक स्वेट शर्ट और डेनिम के साथ गले में गमछा पहने हुए नजर आए हैं। इसके साथ ही उन्होंने मराठी टोपी और माथे पर तिलक लगाया हुआ था। बता दें कि उनके सामने भगवान की तस्वीर थी जिसकी वो पूजा करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर Aamir Khan और किरण की पूजा करते हुए फोटो काफी ज्यादा वायरल होने के बाद कुछ लोग जहां उनकी तारीफ कर रहे हैं, तो वहीं उससे भी ज्यादा जो लोग हैं वो उनके लुक पर भी सवाल उठा रहे हैं। कुछ का कहना है कि लगातार फिल्में बॉयकॉट होने के बाद पूजा पाठ करते दिखना केवल ड्रामा ही है। आपको बता दें कि जहां कुछ लोग उनके लुक को तारीफ कर रहे हैं, तो वहीं उनमें से कुछ ज्यादातर ऐसे लोग हैं जो कि लगातार उन्हें ट्रोल करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं और कह रहे हैं कि लगातार फिल्में फ्लॉप होने के बाद इस तरीके से पूजा पाठ करना ये सिर्फ एक नाटक है। उनका असली जो मजहब है लोग उनको भी पूछते हुए नजर आ रहे हैं। बता दें कि मुस्लिम यूजर्स उन्हें ट्रोल कर रहे हैं, उन्हें काफिर तक कह रहे हैं। बता दें कि पठान नाम के एक यूजर लिखते हैं, अरे कलश पूजा क्यों सर, आप बता क्यों नहीं देते अपना असली मजहब? क्या आप हिंदू हैं? तब क्या जरूरत है मुस्लिमों को आपको गलत सलत कमेंट करने की। आपको बता दें कि Aamir Khan के पूजा करने से आक्रोशित मुसलमानों को कुछ हिंदू यूजर्स ने करारा जवाब देते हुए लिखा, अपनी फैमिली की तीन जनरेशन पीछे जाएगा तो तुम्हारे बड़े भी काफिर ही मिलेंगे। वहीं एक मुसलमान के कहने पर अपनों से बड़ों का अपमान मत करो कहा है। इसके बाद अतीक शेख Aamir Khan का बचाव करने वालों को गालियां देते हुए भी नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि कुछ साल पहले ही Aamir Khan ने बताया था कि उनकी पत्नी भारत में सुरक्षित महसूस नहीं करती और वो भारत देश छोड़ना चाहती हैं और इसका बोलती भी हैं। उनके इस बयान के बाद लोग उन पर और उनकी पत्नी पर खासा ज्यादा नाराज हुए थे। लोगों ने सलाह दी थी कि अगर ऐसा है तो उन्हें देश छोड़ देना चाहिए, यहाँ काम नहीं ढूंढना चाहिए। बता दें कि आमिर का ये बयान साल 2015 में सामने आया था। इसके बाद समय-समय पर लोगों ने इसे आधार बनाकर उन्हें हिंदू विरोधी, भारत विरोधी बताया था। उनकी फिल्मों का बॉयकॉट भी हुआ है। हालांकि कुछ साल बाद खबर आई थी कि दोनों पति पत्नी अलग भी हो रहे हैं और देखने को मिला था कि आपको बता दें कि Kiran Rao और Aamir Khan ने पिछले वर्ष जुलाई में संयुक्त बयान जारी कर तलाक लेने की जानकारी भी साझा की थी। संयुक्त बयान में दोनों ने कहा था कि ये पंद्रह वर्ष इतने अच्छे बीते कि हमने इस दौरान आजीवन साथ रहने वाले अनुभव एक दूसरे के साथ साझा किया है। साथ ही उन्होंने कहा था कि हम साथ में खुश रहे, हंसे, हमारा रिश्ता विश्वास, प्यार और सम्मान के मामले में लगातार बढ़ता ही रहा है। अब हमने निर्णय लिया है कि हम जो जीवन है वो एक नए अध्याय की शुरुआत करेंगे, लेकिन पति पत्नी के रूप में नहीं, ये बेटे आजाद के अभिभावक के रूप में होगा। आपको बता दें कि साथ ही उन्होंने कहा कि एक परिवार के रूप में, और पिछले साल ही इन दोनों ने डाइवोर्स ले लिया था, लेकिन एक बार फिर से ये कपल एक साथ सुर्खियों में नजर आ रहा है क्योंकि Aamir Khan जो पूजा करते हुए दिखाई दे रहे हैं उनमें उनकी एक्स वाइफ Kiran Rao भी नजर आ रही है। फिलहाल जो तमाम यूजर्स हैं वो लगातार Aamir Khan के इस पूजा पाठ करने वाली फोटो को लेकर के कमेंट करते हुए भी नजर आ रहे हैं। तो वहीं कुछ लोगों ने फिल्म PK और इसी के साथ ही Laal Singh Chaddha की वो वीडियो लाइंस भी उठाई है जिसमें Aamir Khan कहीं ना कहीं हिंदू पूजा को गलत बताते हुए नजर आते हैं। आपको बता दें कि फिल्म PK में कई सीन्स में देखा गया था कि वो ये शब्द कहते हैं कि ये रॉन्ग नंबर है, यानी कि भगवान की पूजा करने को वो गलत बताते हुए नजर आते हैं। ऐसा भी कई यूजर लिखते हुए नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि ये तो रॉन्ग नंबर है। आपको बता दें कि कई सारे यूजर्स हैं और इसी के साथ ही कुछ लोगों ने तो Aamir Khan की जो मूवी आई थी लास्ट में Laal Singh Chaddha, उसकी क्लिप भी शेयर की है और कहा है कि आप तो पूजा पाठ को मलेरिया बता रहे थे, लेकिन आप खुद पूजा करते हुए कैसे दिखाई दे रहे हैं। बता दें कि जहां तमाम लोगों ने Aamir Khan को तारीफ की है, तो वहीं कुछ लोगों ने ये भी कहा है कि फिल्में और इसी के साथ ही जो एड इनको मिला करती थी वो अब मिलना बंद हो गया है, जिसकी वजह से इस तरीके से हिंदू पूजा करने का वो ड्रामा कर रहे हैं। तो वहीं Aamir Khan के ही समुदाय के लोगों का ये कहना है कि Aamir Khan काफिर हो चुके हैं। फिलहाल Aamir Khan की फिल्म आई थी अगस्त में Laal Singh Chaddha, जो कि बुरी तरीके से फ्लॉप रही। इससे पहले भी उनकी मूवी आई थी दो दो साल पहले ठग्स ऑफ हिंदुस्तान, वो मूवी भी कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थी। इसके बाद से Aamir Khan ने फिलहाल ये ऐलान कर दिया है कि वो अभी किसी भी फिल्म की शूटिंग नहीं करेंगे और ना ही किसी फिल्म का वो हिस्सा होने जा रहे हैं। इसको लेकर भी तमाम लोगों ने उनकी आलोचना की थी। आपको बता दें कि हाल ही में एक एड शूट में भी वो नजर आए थे, उन्होंने एक एड शूट की थी, लेकिन इस एड को भी लेकर के काफी ज्यादा ट्रोलिंग का सामना उनको करना पड़ा था। फिलहाल Aamir Khan के पास कोई नया प्रोजेक्ट नहीं है जिसको लेकर के वो फिलहाल चलते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन इससे एक रीमेक मूवी की वो हालांकि प्रोड्यूस करने जा रहे हैं उस मूवी को, लेकिन इस मूवी के बारे में भी अभी कोई डिटेल में जानकारी सामने नहीं आई है। कुल मिलाकर के Aamir Khan की फिल्में लगातार फ्लॉप होती हुई नजर आ रही है, लोग लगातार बॉयकॉट कर रहे हैं और उनके जो पुराने बयान है, चाहे फिर वो PK मूवी के प्रमोशन के दौरान की हो, Laal Singh Chaddha के प्रमोशन के दौरान की हो, या फिर जो उनका ये बयान था कि उनकी पत्नी को भारत में रहने से डर लगता है, ये तमाम जो बयान है लगातार वायरल होते हैं और लोग इनको लेकर के Aamir Khan को टारगेट करते हुए नजर आते हैं, उन्हें ट्रोल करते हुए नजर आते हैं। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।